हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल बुक्स प्ले में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ rhonda byrne द्वारा मूल रूप से अंग्रेजी में लिखी गई पुस्तक the secret का समरी हिंदी में। इस पुस्तक में rhonda byrne ने जीवन के हर पहलू जैसे धन, सेहत, संबंध, खुशी और लोक व्यवहार में रहस्य का प्रयोग करना सिखाया है। इस पुस्तक को पढ़ने के बाद आप अपने भीतर छिपी उस प्रबल शक्ति को जान जाएंगे जिसका दोहन अभी तक नहीं हुआ है। यदि आप वो रहस्य जानना चाहते हैं जिसे छुपाया गया, जिसे सभी पाना चाहते थे, सदियों पहले जो रहस्य इतिहास के कुछ सबसे मशहूर लोगों को मालूम था, यदि हाँ तो यह पुस्तक समरी आपके काम का हो सकता है। जब आप रहस्य सीखेंगे तो आप जान जाएंगे कि आप अपने मनचाहे व्यक्तित्व को कैसे पा सकते हैं, अपने मनचाहे काम कैसे कर सकते हैं, अपनी मनचाही चीज कैसे पा सकते हैं। आप जान जाएंगे कि आप सचमुच कौन हैं। आप उस सच्ची भव्यता को जान जाएंगे जो जीवन में आपका इंतजार कर रही है। rhonda byrne ने हमें अपनी इस किताब में आकर्षण के नियम यानी कि law of attraction के बारे में बताया है। आकर्षण के नियम को उन्होंने रहस्य का नाम दिया है। इस किताब को लिखने से पहले बहुत से लोग आकर्षण के नियम के बारे में जानते थे, लेकिन इसके बारे में आम लोगों को जानकारी नहीं थी। rhonda byrne ने जब अपने जीवन में आकर्षण के नियम को अपनाया तो उनकी जिंदगी पूरी तरह से बदल गई। उन्होंने सोचा कि अगर वह इस नियम के बारे में पूरी दुनिया को बताएंगी तो लोगों को बहुत फायदा हो सकता है और उनकी भी जिंदगी बदल सकती है। इस किताब को पढ़कर आप ब्रह्मांड के सबसे बड़े सीक्रेट के बारे में जानेंगे, जिसे जानकर आप लाइफ में धन, दौलत, शोहरत, हेल्थ, सक्सेस, हैप्पीनेस आदि सब कुछ पा सकते हैं। इस बुक ने कई बेस्ट सेलर बुक्स के रिकॉर्ड को तोड़ दिए। पूरी दुनिया में number one best seller book बन गई। पूरी दुनिया में इसकी 23 मिलियन प्रतियां सेल हुई। 48 भाषा में इस बुक को अनुवाद किया गया है। इस बुक को लेकर एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म भी बनाई गई, वह फिल्म भी हिट हुई। इस बुक में ऐसा क्या है जिसकी वजह से यह इतनी पॉपुलर हुई? इस बुक में कौन सा ऐसा सीक्रेट है जिसने लाखों लोगों के जीवन को चेंज कर दिया? तो आइए शुरू करते हैं rhonda byrne की पुस्तक the secret का हिंदी में संक्षिप्त अनुवाद। अध्याय एक, रहस्य प्रकट होता है, the secret revealed. तो आखिर यह सीक्रेट है क्या? लेखक कहती हैं, रहस्य प्रकट होता है। रहस्य से आपको अपनी हर मनचाही चीज मिल जाती है। आप जो चाहे पा सकते हैं, जो चाहे कर सकते हैं या बन सकते हैं। अनलिमिटेड पावर और दुनिया में किसी भी चीज को हासिल करने का सीक्रेट है the law of attraction. दुनिया में आज जिन्होंने भी कुछ बड़ा किया है, अपने उच्च मुकाम को हासिल किया है, उनके पीछे law of attraction ही है। भले ही उन लोगों को पता ना हो जिन्होंने अपने मुकाम को हासिल किया है, लेकिन यह सत्य है कि उनके पीछे इस नियम का प्रयोग हुआ है। पुराने जमाने में जितने भी लोग थे, जितने भी साइंटिस्ट थे, जिन्होंने अपने मुकाम को हासिल किया है, वह इस law of attraction के बारे में जानते थे, जैसे आइंस्टाइन, शेक्सपियर, न्यूटन, इन सबको law of attraction के बारे में पता था और उसी से उन्होंने जीवन में कई मुकाम हासिल किए। आखिरकार हम law of attraction के बारे में बात कर रहे हैं। यह लॉ होता क्या है? Law of attraction कहता है कि जैसा आप सोचोगे वैसा अट्रैक्ट होगा। आप जो सोच रहे हैं या आपके मस्तिष्क में जो भी चल रहा है उसे आप अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं। इस लॉ का मतलब है आप यदि किसी चीज के बारे में पॉजिटिव सोचते हैं तो आपके दिमाग में वैसी ही थॉट्स जाएंगे और रियलिटी में आपको वैसा ही मिलेगा। अपने आप को एक पावरफुल चुंबक यानी मैग्नेट की तरह सोचिए। जिस चीज के बारे में आप सबसे ज्यादा सोचने लगेंगे वह चीज सच में आपके लाइफ में होने लगती है। आपके थॉट्स में इतनी पावर है कि वे मन में चल रहे आइडियाज को रियलिटी बना देता है। आसान शब्दों में इसका मतलब है कि जैसा आप सोचेंगे बिल्कुल वैसा ही आप अपने लाइफ में अट्रैक्ट करेंगे। यानी अगर आप हमेशा निगेटिव चीजों के बारे में सोचते हैं तो आप सिर्फ निगेटिव चीजों को ही अट्रैक्ट करेंगे और आपके साथ सिर्फ बुरा ही बुरा होता रहेगा। लेकिन अगर आप अपने मन को पॉजिटिव थॉट से भरेंगे तो आपकी लाइफ खुशी और सक्सेस से भरी होगी, बिल्कुल एक नदी की तरह जो कहीं रुकती नहीं है, हमेशा आगे की ओर बढ़ती चलती जाती है। यह law of attraction कहता है। यूनिवर्स के रूल हम सब के लिए बिल्कुल सेम है, इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन हैं और कहां से आए हैं। आप इस लॉ को अपने लाइफ में यूज कर सकते हैं। Law of attraction ही वह अल्टीमेट सीक्रेट है जिसके बारे में इस बुक की ऑथर rhonda byrne पूरी दुनिया को बताना चाहती है। इसका मतलब है कि आप जो हमेशा सोचते हैं वह सच हो जाता है। अट्रैक्शन का रूल आपके मन के पावरफुल थॉट्स पर काम करता है। सक्सेस, पैसा, खुशियां, अच्छी हेल्थ, प्यार, ये सब आपका होगा अगर आप इसके बारे में लगातार सोचते रहेंगे तो। आकर्षण का नियम कैसे काम करता है? How law of attraction works. अब तक आप लगभग जान गए हैं कि सीक्रेट क्या है। आपको अपनी लाइफ में जो भी चाहिए उसके बारे में आप सोच सकते हो। अगर आप लगातार उसके बारे में सोचते रहोगे तो एक ना एक दिन वह आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों आइए अब जानते हैं कि आकर्षण का नियम किस तरह से काम करता है। दोस्तों अगर आप क्वांटम फिजिक्स से वाकिफ हैं तो आपने स्ट्रिंग थ्योरी को जरूर पढ़ा हुआ होगा। इस थ्योरी के हिसाब से इस ब्रह्मांड के छोटे-छोटे हिस्से करते चले जाएं तो अंत में हमें सिर्फ एनर्जी ही मिलेगी। उन सबसे छोटे-छोटे हिस्सों को हम स्ट्रिंग का नाम देते हैं जो हमेशा वाइब्रेट करते रहते हैं, जिससे एनर्जी निकलती रहती है। जो चीजें आपस में एक दूसरे को आकर्षित करती है उसके स्ट्रिंग एक तरह से वाइब्रेट किया करते हैं, मतलब एक जैसे फ्रीक्वेंसी के होते हैं। हमारे थॉट्स, वर्ड्स और एक्शंस सब एनर्जी है। हर एनर्जी की एक अपनी फ्रीक्वेंसी होती है। लेखक बताती है कि हम सभी के विचार चुंबकीय हैं और हर विचार की एक निश्चित फ्रीक्वेंसी होती है। जब आपके मन में विचार आते हैं तो वे ब्रह्मांड में पहुंचते हैं, चाहे वह अच्छा हो या बुरा। वह फ्रीक्वेंसी आप यूनिवर्स में भेजते हो। फिर इसी तरह की फ्रीक्वेंसी की सारी चीजों को आप अपनी ओर आकर्षित करते हैं। हर भेजी गई चीज स्रोत तक यानी आप तक लौट कर आती है। इसलिए अगर आप अपनी लाइफ में कुछ भी चेंज करना चाहते हो तो सबसे पहले थॉट्स की फ्रीक्वेंसी को चेंज करना पड़ेगा।
आपको हमेशा पॉजिटिव सोचना होगा। आकर्षण का नियम जीवन का महान रहस्य है। आकर्षण का नियम कहता है कि समान चीजें समान चीजों को आकर्षित करती है। इसलिए जब आप एक विचार सोचते हैं तो आप उसी के जैसे अन्य विचारों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। आप मानवीय ट्रांसमिशन टावर की तरह हैं और अपने विचारों से फ्रीक्वेंसी प्रसारित कर रहे हैं। अगर आप अपने जीवन में कोई बदलाव लाना चाहते हैं तो अपने विचार बदलकर फ्रीक्वेंसी बदल लें। आपके वर्तमान विचार आपके भावी जीवन का निर्माण कर रहे हैं। आप जिस बारे में सबसे ज्यादा सोचते हैं या जिस पर सबसे ज्यादा ध्यान केंद्रित करते हैं वह आपके जीवन में प्रकट हो जाएगा। आपके विचार ही वस्तु बन जाते हैं। Why law of attraction not working for you? यह law of attraction आपके लिए काम क्यों नहीं करता है? समान चीजें समान चीजों को आकर्षित करती है, यह हम सब जान गए हैं। ज्यादातर लोग इस बारे में सोच रहे हैं कि वे क्या नहीं चाहते और फिर इस बात पर हैरान हो रहे हैं कि उनके साथ बार-बार बुरी चीजें क्यों होती है। हमेशा याद रखें, बुरी चीजों के बजाय अच्छी चीजों को आकर्षित करें। आप जिस बारे में सोचते हैं, आकर्षण का नियम आपको वही देता है। दोस्तों, आकर्षण का नियम नहीं शब्द को नहीं पहचानता है। अब आप सोच रहे होंगे कि इस दुनिया में हर कोई सोचता है, मैं फेल नहीं होना चाहता, मैं कर्ज में डूबना नहीं चाहता, मैं शराब पीना नहीं चाहता, मुझे गरीब नहीं रहना है। जब हम हर वक्त कुछ इस तरह की बातें सोचते रहते हैं तो ऐसा क्यों होता है कि इसकी उल्टी चीजें ही हमारी तरफ आकर्षित हो जाती है? इसकी वजह यह है कि आकर्षण के नियम को नहीं शब्द का मतलब नहीं पता है, इसलिए वो इसे अनदेखा कर देती है। दोस्तों, अगर आप हर वक्त सोचते रहेंगे कि मैं फेल नहीं होना चाहता तो आप सचमुच फेल हो जाएंगे। ज्यादातर लोग उन चीजों के बारे में सोचते हैं जो उन्हें नहीं चाहिए होती, जबकि उन्हें उन चीजों के बारे में ज्यादा सोचना चाहिए जो वो चाहते हैं। उदाहरण के लिए मान लेते हैं आपको सुबह जल्दी ट्रेन पकड़नी है, तब आप रात को जल्दी सोने जाते हो। उस वक्त आप बस यही सोचते हो कहीं आप लेट ना हो जाओ। उस रात आपने देखा होगा आपको ढंग से नींद भी नहीं आई होगी। फिर सुबह भी आपके साथ कुछ ना कुछ ऐसा हुआ होगा जिससे आप लेट हो ही जाते होंगे, क्योंकि आप बस यही सोचते रहते हो आपको लेट नहीं होना है। आप लेट होने को ही अट्रैक्ट कर रहे हो, जबकि आपको यह सोचना चाहिए था मुझे सुबह जल्दी जाना है। हम सबकी प्रॉब्लम यही है, हम सब चीजों को बुरी साइड से ही देखते हैं। हम सब एग्जाम देने जाते हैं तो बस यही सोचते हैं कि कहीं हम फेल ना हो जाए। इसके बजाय आपको सोचना चाहिए आपको पास होना है, मुझे गरीब नहीं रहना है, जबकि आपको सोचना चाहिए मुझे अमीर बनना है। कहीं मैं ऑफिस के लिए लेट ना हो जाऊं, जबकि आपको सोचना चाहिए मुझे टाइम पर ऑफिस जाना है। इसलिए अगर आप निगेटिव चीजों के बारे में सोचते रहेंगे तो आप निगेटिव चीजों को ही अट्रैक्ट करेंगे, पॉजिटिव चीजों के बारे में सोचेंगे तो पॉजिटिव चीजों को ही अट्रैक्ट करेंगे। इसलिए अगर आप चाहते हो कि law of attraction आपके लिए भी काम करे तो दोस्तों आप कतई ये मत सोचिए कि आपको क्या नहीं चाहिए, बल्कि इसकी जगह उन्हीं चीजों के बारे में सोचना है जो आपको चाहिए। अगर आप इस तरह से करेंगे तो आपके तरफ पॉजिटिविटी आकर्षित हो जाएगी। अध्याय दो, रहस्य का सरलीकरण, द सीक्रेट मेड सिंपल. आकर्षण का नियम प्रकृति का नियम है। यह गुरुत्वाकर्षण के नियम जितना ही निष्पक्ष और सर्वव्यापी है। यह सटीक और अचूक है। अगर आप किसी इमारत से गिरते हैं तो इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप अच्छे इंसान हैं या बुरे, आप जमीन से जरूर टकराएंगे। जीवन में सरलीकरण जरूरी है। शोधकर्ता बताते हैं कि हमारे दिमाग में हर दिन साठ हजार विचार आते हैं। अगर आप दिमाग में आने वाले सभी साठ हजार विचारों को नियंत्रित करने की कोशिश करेंगे तो सोचिए क्या होगा, हम थक जाएंगे। गुरुत्वाकर्षण के नियम की तरह ही आकर्षण के नियम में भी कभी चूक नहीं होती है। ऐसा कभी नहीं होता कि गुरुत्वाकर्षण के नियम में चूक होने के कारण आपने इंसानों को उड़ते हुए देखा हो। इसी तरह आकर्षण के नियम में भी कभी चूक नहीं होती। अगर आपकी जिंदगी में कोई चीज आती है तो इसका मतलब यह है कि आपने लंबे समय तक उसके बारे में सोचकर उसे अपनी ओर आकर्षित किया है। जब तक आप लगातार विचार करके किसी चीज का आह्वान न करें तब तक कोई भी चीज आपकी जिंदगी में नहीं आ सकती। आप क्या सोच रहे हैं यह जानने के लिए खुद से पूछें कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं। भावनाएं मूल्यवान साधन है, वे हमें तत्काल बता देती है कि हम क्या सोच रहे हैं। बुरा महसूस करते समय अच्छे विचार रखना असंभव है, इसलिए हमेशा पॉजिटिव विचारों वाले लोगों के बीच रहें और अच्छा महसूस करें। आपके विचार आपकी फ्रीक्वेंसी तय करते हैं और आपकी भावनाएं फौरन बता देती है कि आप किस फ्रीक्वेंसी पर हैं। जब आप बुरा महसूस करते हैं तो आप ज्यादा बुरी चीजें आकर्षित करने की फ्रीक्वेंसी पर होते हैं। जब आप अच्छा महसूस करते हैं तो आप ज्यादा अच्छी चीजों को प्रबलता से अपनी ओर आकर्षित करते हैं। प्रेम का भाव वह सर्वोच्च फ्रीक्वेंसी है जिसे आप ब्रह्मांड में भेज सकते हैं। आप जितना ज्यादा प्रेम महसूस और प्रेषित करते हैं, आपकी शक्ति उतनी ही ज्यादा होती है। अध्याय तीन, रहस्य का प्रयोग कैसे करें, how to use the secret. The secret book में लेखिका ने रहस्य का प्रयोग कैसे करें के बारे में बताया है। लेखिका rhonda byrne आकर्षण के नियम को सरल तरीके से समझाने के लिए अलाउद्दीन के जिन्न से तुलना किया है। जैसे अलादीन हमेशा चिराग को रगड़ कर जिन को बुलाता था, फिर वह जिन से जो भी मांगता था जिन उसे दे देता था। जिस प्रकार जिन के लिए अलाउद्दीन का इच्छा ही आदेश है, उसी प्रकार आकर्षण के नियम भी हमारे आदेश का पालन करते हैं। आप जैसा सोचेंगे वैसा ही परिस्थितियां आपके सामने आ जाएंगी। इसी तरह से आप अलादीन हो और यह ब्रह्मांड आपका जिन है। आप उससे जो भी मांगोगे वह उसे आपको देगा। सुख, समृद्धि, हेल्थ, वेल्थ आदि जो चाहे मांग सकते हो। लेखिका ने रहस्य का प्रयोग करने के लिए तीन आसान कदमों के बारे में बताया है। पहला कदम, मांगे, आस्क। पहला कदम मांगना है। सबसे पहले इस ब्रह्मांड से आपको जो भी चाहिए वह मांग ले। ब्रह्मांड हमेशा ही देता रहता है। इसके पास धन, दौलत, वैभव, खजाने, सूर्य, चांद, ग्रह, नक्षत्र, गैलेक्सीज आदि सब कुछ है। आपको जो चाहिए इससे मांग लीजिए, क्योंकि आप ब्रह्मांड का ही अंग है और यह सब आपका ही है। ब्रह्मांड को आदेश दे, ब्रह्मांड को बता दे कि आप क्या चाहते हैं। ब्रह्मांड आपके विचारों पर प्रतिक्रिया करता है। law of attraction का पहला नियम कहता है कि जो भी चीज हमें चाहिए, सबसे पहले मुझे यूनिवर्स को उस वस्तु के लिए सिग्नल भेजना होगा। उसकी कोई लिमिट नहीं होनी चाहिए। जितनी भी बड़ी चीज हो उसे मांगना चाहिए, जिससे कि उस फ्रीक्वेंसी से सिग्नल यूनिवर्स तक जाएगा। चाहे फिर वह हैप्पीनेस हो या फ्रीडम हो, कार हो या बंगला हो या किसी भी प्रकार का कोई एग्जाम हो, आप अपनी मांगों को एक पेपर में लिख भी सकते हैं। उसे अपने जीवन में उतारने के लिए उसे अपने पास ही रख सकते हैं। आपको जो चीज चाहिए या आपका जो सपना है वह क्लियर होना चाहिए। यदि आप डाउटफुल रहेंगे तो आप कई अलग-अलग तरह की फ्रीक्वेंसी अर्थात मिक्स्ड फ्रीक्वेंसी यूनिवर्स में भेजेंगे। यदि आपको ही क्लियर नहीं है कि आपको कौन सी जॉब करनी चाहिए, आपको किस फील्ड में जाना चाहिए, आप किस क्षेत्र में जाना चाहते हैं, तो आप उस क्षेत्र में वैसा नहीं कर पाएंगे। आपको पूरी तरह से क्लियर होना पड़ेगा कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, तभी आप एक समान फ्रीक्वेंसी यूनिवर्स में भेजेंगे और आप अपने ड्रीम्स को पा सकेंगे। जितना हो सके सबसे बड़ा सोचिए, बड़ा मांगिए, अब वैसी फ्रीक्वेंसी यूनिवर्स में भेजेंगे और भविष्य में आपको वैसा ही मिलेगा। दूसरा कदम है यकीन करें, बिलीव। यकीन करें कि वह चीज आपकी हो चुकी है। मैं इसे अटल आस्था कहना पसंद करता हूँ, जैसे अदृश्य में यकीन करना। लेखक का कहना है कि जो चीज आपने मांगी है वह चीज आपको मिल चुकी है, ऐसा आपको मानना होगा। आपको पूर्णतः विश्वास करना होगा कि जो चीज आपने मांगी है वह आपके हाथ में है। जैसे ऑनलाइन आप कुछ ऑर्डर करते हो, आपको पता है कि वह चीज अभी आपके हाथ में नहीं आई है, लेकिन आपको विश्वास हो जाता है कि अब वह चीज मेरी ही है। उसी तरह आपने यूनिवर्स से जो चीज मांगी है तो उसी वक्त आपको बिलीव हो जाना चाहिए कि वह चीज आपकी हो चुकी है। आपको उसके बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है कि वह चीज आपको मिलेगी या नहीं। अब बस यही सोचना है कि वह चीज आपकी हो चुकी है। आपको यह नहीं सोचना है कि आपने इतनी बड़ी चीज मांग ली है, लेकिन वह आप तक कैसे आएगी। यह आपका काम नहीं है। वह चीज आपके पास आ जाएगी, बस आपको अपने ऊपर विश्वास होना चाहिए। और हमें एक समय में एक चीज ही मांगनी चाहिए, अन्यथा कई सिग्नल एक साथ यूनिवर्स में जाते हैं तो रिजल्ट भी गलत आता है और शायद रिजल्ट आए भी ना। जैसे हमने अमीर बनने का सपना देखा तो हमें ऐसे ही जीवन जीना चाहिए होगा कि मैं अमीर हूँ, मेरे दिमाग में अमीर होने के लक्षण हैं, और ऐसे फ्रीक्वेंसी के सिग्नल हम यूनिवर्स में भेजेंगे तो वैसा ही भविष्य में हो पाएगा। बस आपको अपने ऊपर पूरा विश्वास करना होगा। जब आप रचनात्मक प्रक्रिया में इस तरह से सोचते हैं कि आपकी मनचाही चीज आपको मिल चुकी है, तो सृष्टि उसी पर अमल करती है और आपकी मनचाही चीज आपको दे देती है। जब आपने घर या नई गाड़ी की बुकिंग करते हैं तो आप यकीन करते हैं कि कुछ ही देर में आपका घर या गाड़ी आपको मिलने वाली है। आप अपने घर या गाड़ी की दोबारा बुकिंग नहीं करते, क्योंकि आपको विश्वास होता है कि एक बार बुकिंग करने पर कुछ ही दिनों में वह घर या गाड़ी आपको मिल जाएगी। सृष्टि से कुछ भी मांगना एक घर या गाड़ी की बुकिंग करने जैसा ही है। मांगने के बाद आपको पूरा विश्वास होना चाहिए कि सही समय पर वह चीज आपको मिल जाएगी। जब आप पूरा विश्वास करते हैं तो यह सृष्टि सभी परिस्थितियों, लोगों और घटनाओं को जबरदस्त तरीके से प्रेरित करती है ताकि आपकी मनचाही चीज आप तक पहुंच जाए। इतिहास के कामयाब लोग किसी लक्ष्य को निर्धारित करने से पहले यह बिल्कुल नहीं जानते थे कि वह उसे कैसे हासिल करेंगे। वह बस इतना जानते थे कि उन्हें उस लक्ष्य को हासिल करना है। अब तीसरा कदम है पाएं, रिसीव। प्रक्रिया का तीसरा और आखिरी कदम है पाना। इसके बारे में अच्छी भावनाएं महसूस करें। उसी तरह महसूस करें जिस तरह आप उस चीज को पाने के बाद महसूस करते हैं। इसे अभी महसूस करें। एक बार आप सोच कर देखिए, अगर आपका ड्रीम बिजनेस या ड्रीम जॉब आपको मिल जाए तो कैसा फील होगा। ठीक उसी तरह आपको फील करना है जब आप पहले के दो स्टेप पूरे कर लें। उसके बाद आपकी फीलिंग्स ऐसी होनी चाहिए जैसे कि आपको वह चीज रिसीव हो चुकी है। फिर आप अच्छा फील करोगे, तब आप अच्छी फ्रीक्वेंसी यूनिवर्स में भेजेंगे जिससे आप अपनी मनपसंद चीजों को और भी अच्छे से अट्रैक्ट कर पाएंगे। आपको गाड़ी चाहिए तो उसे पाने की फीलिंग्स आपके मन में होनी चाहिए। इसके लिए जाइए और उसकी टेस्ट ड्राइव लेकर आइए। बस यह फीलिंग आपके मन में होनी चाहिए कि वह गाड़ी आपकी हो चुकी है। आपके अंदर उसे पाने की प्रबल इच्छा होनी चाहिए। यह the secret के तीन स्टेप्स थे। जब आप इन्हें अच्छे से फॉलो करेंगे तो आप भी चीजों को अपनी ओर अट्रैक्ट कर पाएंगे। इस पूरी बुक में लेखक बार-बार यूनिवर्स को बताने के लिए जोर डालती है। उसका रीजन भी है। जैसे आप किसी होटल में जाते हैं, पहले वहां आप अपना ऑर्डर देते हैं, फिर आपका ऑर्डर आप तक पहुंचता है। ठीक उसी प्रकार हमें यूनिवर्स को भी बताना तो पड़ेगा। यूनिवर्स हमें सब कुछ दे सकता है जो हमें चाहिए, लेकिन बताना पड़ेगा। इस चीज को करने का एक बहुत आसान तरीका है। एक कार्डबोर्ड पर अपने ड्रीम्स की पिक्चर लगा दो। उसे ऐसी जगह रखें जिस जगह बार-बार आपकी नजर जाती रहे। आपको कैसे वैसे की सोच से अलग होना पड़ेगा। वह यूनिवर्स आपके लिए खुद ही अरेंज करेगा। बस आपको अपने ड्रीम्स पर पूरा विश्वास होना चाहिए। इसी को समझने के लिए एक आसान तरीका है। क्या आपने कभी अंधेरे रास्ते पर गाड़ी चलाई है? गाड़ी चलाते वक्त आपकी हेडलाइट कितनी दूर का रास्ता दिखाती है? घर तक का रास्ता न देखने पर भी हमें जितनी दूर का रास्ता दिखाई पड़ता है उतनी दूर आगे बढ़ते रहते हैं, लेकिन हमारा विजन क्लियर होता है, हमें घर पहुंचना है। इसी तरह हमारी लाइफ में ड्रीम्स के साथ भी ऐसा ही होता है। भरोसा करो, पहुंच जाऊंगा, जितना रास्ता दिख रहा है उतना तो चलूं। यही चीज होती है जो ज्यादातर लोगों के दिमाग में क्लियर नहीं होती। अपने विजन को लेकर उनके दिमाग में डाउट रहते हैं। अगर हमारे दिमाग में डाउट रहेंगे तो यही मैसेज बनकर यूनिवर्स में जाएंगे। आप बस भरोसा रखो, बाकी काम यूनिवर्स करेगा, आपके लिए खुद रास्ते बनाएगा। ब्रह्मांड को आपकी इच्छा पूरी करने में जरा भी वक्त नहीं लगता। इसके लिए एक रुपया भी प्रकट करना उतना ही आसान है जितना कि दस लाख रुपया। आकर्षण के नियम की शक्ति को महसूस करने का सरल तरीका यह है कि एक कप कॉफी या पार्किंग की जगह जैसी छोटी-छोटी चीजों से शुरुआत करें। किसी छोटी चीज को आकर्षित करने का इरादा रखें। जब आप आकर्षण की शक्ति को जान लेंगे तो आप ज्यादा बड़ी चीजें उत्पन्न करने लगेंगे। हर दिन के बारे में पहले से सोच लें कि आप उसे कैसा बनाना चाहते हैं। इस तरह मनचाहे ढंग से अपने जीवन का निर्माण करने लगेंगे। अध्याय चार, सशक्त प्रक्रियाएं, पावरफुल प्रोसेस।
The secret book में लेखिका ने उम्मीद को एक प्रबल आकर्षण शक्ति माना है। उन चीजों की उम्मीद करें जिन्हें आप चाहते हैं, उन चीजों की उम्मीद न करें जिन्हें आप नहीं चाहते। बहुत से लोगों को लगता है कि वह अपनी परिस्थितियों के कैद में है और अपनी मौजूदा परिस्थितियों को बदल नहीं सकते। आपकी मौजूदा परिस्थितियां आपके विचारों का परिणाम है। अगर आप अपनी मौजूदा परिस्थिति को बदलना चाहते हैं तो पहले आपको अपनी सोच और विचार को बदलने होंगे। उदाहरण के तौर पर अगर आपके बैंक अकाउंट में ज्यादा पैसे नहीं है या आपकी सेहत अच्छी नहीं है तो आप लगातार अपने अतीत के विचारों और कार्यों के परिणामों के साथ जी रहे हैं। जब आप अपनी वर्तमान के हालात देखते हैं तो उसी से खुद को परिभाषित करते रहते हैं और अपने आप को साप देते हैं कि भविष्य में भी हालात बेहतर नहीं होंगे। अगर आप हमेशा कर्ज की उम्मीद करते रहते हैं तो आपको हमेशा कर्ज ही मिलता है। अगर आप बुरा होने की उम्मीद करते हैं तो आपके साथ ज्यादातर बुरा ही होता है। और आपको इस बात से बिल्कुल भी हैरान नहीं होना चाहिए, क्योंकि आकर्षण का नियम आपके विचारों के प्रति आज्ञाकारी होता है। आप जिस चीज की उम्मीद करते हैं आपको वही मिलता है। आप अपने दोस्तों और आसपास के लोगों को ही देख लीजिए, उन्हें जिस बात का डर होता है उनके साथ हमेशा वही होता है, क्योंकि वह उसी काम की उम्मीद करते हैं। दोस्तों, उम्मीद आकर्षण की एक प्रबल शक्ति है। आप किसी चीज की उम्मीद करेंगे वह आपकी तरफ आकर्षित होगी। इसलिए आपको अपने जीवन में हमेशा अच्छी चीजों को, अच्छे लोगों को और अच्छी परिस्थितियों की उम्मीद करनी चाहिए। इंसान खुद को बदल सकता है और अपनी तकदीर का मालिक बन सकता है यदि आप में सशक्त प्रबल इच्छा है। प्रबल इच्छा कैसे जागेगी? आप जो भी चाहते हैं उसे लिखकर शुरुआत करें। हम सभी में इतनी ज्यादा शक्तियां और संभावनाएं हैं कि हमें उसका एहसास ही नहीं है। मानसिक तस्वीर देखना इन्हीं महानतम शक्तियों में से एक है। विजुअलाइजेशन, मानसिक तस्वीर देखने की सशक्त प्रक्रिया। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने कहा था, कल्पना ही सब कुछ है। यह जीवन के आगामी आकर्षणों का पूर्व दर्शन है। विजुअलाइजेशन यानी मानसिक तस्वीर देखना एक ऐसी प्रक्रिया है जो सभी महान उपदेशक और दार्शनिक सदियों से सिखाते आ रहे हैं। आज के युग के उपदेशक और सभी कामयाब लोग किसी न किसी रूप में मानसिक तस्वीर देखने की प्रक्रिया का इस्तेमाल करते हैं। जब आप अपने आप को अपनी मनचाही चीजों के साथ मानसिक तस्वीरों में देखते हैं तो आपके मन में वही भावनाएं उत्पन्न होती है जो असल में आपकी मनचाही चीजें पाने में जो असल में आपकी मनचाही चीजें पाने के बाद उत्पन्न होती है। आप ऐसा महसूस करते हैं जैसे आपकी मनचाही चीजें सच में आपके पास मौजूद हो। आपका दिमाग इसमें फर्क नहीं कर सकता कि यह सब सच में हो रहा है या यहाँ केवल तस्वीरों में, और वह आपकी मानसिक तस्वीर की सशक्त फ्रीक्वेंसी सृष्टि में भेजता है। आपकी मानसिक तस्वीर की फ्रीक्वेंसी के हिसाब से सृष्टि अपने आप को व्यवस्थित करती है और उसे सच कर देती है, यानी आपको अपनी मनचाही चीजें जल्दी ही मिल जाती है। तो मानसिक तस्वीर देखने की प्रक्रिया में आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि आपको अपना ध्यान केवल किसी भी काम के अंतिम परिणाम पर केंद्रित करना होगा। जैसे कि आप कोई गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो आपको अपनी आय के मुताबिक बहुत महंगी है तो आपको यह नहीं सोचना है कि वह गाड़ी आपके पास कैसे आएगी, यहाँ आपके पास इतने पैसे कहाँ से आएंगे। आपको केवल अपनी आंखें बंद करके अपने अपने आप को उस गाड़ी में बैठे हुए और उसे चलाते हुए देखना है। गाड़ी चलाते हुए खुशी की भावनाएं महसूस करनी है, क्योंकि मानसिक तस्वीर की प्रक्रिया तब तक काम नहीं करती जब तक आपके अंदर सकारात्मक भावनाएं ना हो। इस प्रक्रिया के दौरान आपको सुख, समृद्धि और खुशी की भावनाएं महसूस करनी, तभी आपके अंदर आकर्षण की शक्ति पैदा होगी और आपकी मनचाही चीजें जल्दी ही आपको मिल जाएगी। जब मानसिक तस्वीरें देखने की प्रक्रिया खुशी की भावनाओं के साथ की जाए तो सृष्टि लोगों, परिस्थितियों और घटनाओं को इस तरह से व्यवस्थित करती है कि आपकी मनचाही चीजें जल्दी से जल्दी आपको मिल जाए। जैक कैनफील्ड कहते हैं कि आकर्षण मानसिक तस्वीर या विचार से नहीं बल्कि भावनाओं से उत्पन्न होता है। बहुत से लोग सोचते हैं कि अगर वह सकारात्मक सोचेंगे और मानसिक तस्वीरें देखेंगे तो अपनी मनचाही चीजों को पा सकते हैं, लेकिन सच तो यह है, देखने के साथ अगर आपके मन में सुख, समृद्धि, प्रेम और खुशी की भावना नहीं है तो आकर्षण की शक्ति आपके अंदर पैदा हो ही नहीं सकती। इसलिए आकर्षण के नियम को इस्तेमाल करने के लिए आपको अपने अंदर सुख, समृद्धि, प्रेम और खुशी की भावनाएं रखनी होगी। हवाई जहाज की खोज करने वाले राइट बंधुओं ने पहले अपने दिमाग में ही उस हवाई जहाज की कल्पना की थी, तभी ब्रह्मांड ने उन्हें वैसा हवाई जहाज बनाने के लिए प्रेरणा दी। इसी तरह अगर आपको इंटरव्यू में सफल होना है तो आप इंटरव्यू लेने वाले से खुद को हाथ मिलाते हुए देखें और उसे आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस बोलते हुए सुने। इन बातों को मजाक समझेंगे या आधे अधूरे मन से करेंगे तो यह सीक्रेट काम नहीं करेगा। अगर आप चाहते हैं कि यह सच में काम करे तो आप पूरे मन से और पूरे विश्वास से ब्रह्मांड से यह सब चीजें मांगे। शुरू में आपको यह करने में प्रॉब्लम जरूर होगी, आपके दिमाग में संदेह आ सकता है, लेकिन प्रैक्टिस से आप पॉजिटिव थिंकिंग सीख जाएंगे और इससे आपकी विजुअलाइजेशन भी बहुत ज्यादा पॉजिटिव हो जाएगी और एक दिन आपके पास वह सब होगा जिसकी आपने कल्पना की होगी। सशक्त प्रक्रिया की इस कड़ी में अब हम बात करते हैं ग्रेटिट्यूड की, कृतज्ञता की सशक्त प्रक्रियाएं। कृतज्ञता आपकी ऊर्जा बदलने और जिंदगी में ज्यादा मनचाही चीजों को पाने की एक शक्तिशाली प्रक्रिया है। आपके पास जो भी चीजें हैं उनके लिए कृतज्ञ होने पर आप ज्यादा अच्छी चीजों को आकर्षित करेंगे। दोस्तों, अपने जीवन को बदलने के लिए जो सबसे आसान प्रक्रिया है वह है ग्रेटिट्यूड यानी कृतज्ञता। ग्रेटिट्यूड जिंदगी में अच्छी चीजें लाने का सबसे अचूक उपाय है। दोस्तों, आप अपने जीवन में किसी भी चीजों को ज्यादा पाने के लिए कृतज्ञता का प्रयोग करें। कृतज्ञता से आपकी ऊर्जा और आपकी सोच में सकारात्मक बदलाव आता है। अपनी मनचाही चीजों के लिए पहले से ही धन्यवाद देने से आपकी इच्छाओं को भावनात्मक बल मिलता है और आप ब्रह्मांड में ज्यादा सशक्त संकेत भेजते हैं। कृतज्ञता का प्रयोग करने के लिए सबसे पहले उन सभी चीजों की सूची बनाएं जो आपके पास है। उन चीजों पर बिल्कुल भी ध्यान ना दें जो आपके पास नहीं है और ना ही उनकी कमी महसूस करें। अब अपनी सूची में लिखी हुई सभी चीजों के लिए कृतज्ञता महसूस करें। अगर आप अपने घर में अपने आसपास देखेंगे तो पाएंगे कि आपके पास ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो दूसरे लोगों के पास नहीं है। आपको उन सभी चीजों के लिए कृतज्ञता महसूस करनी होगी। जब आप ऐसा करेंगे तो आपकी ऊर्जा में परिवर्तन आएगा और जल्दी ही वह सारी चीजें भी आपको मिल जाएगी जो आज आपके पास नहीं है। आकर्षण के नियम का लाभ लेने के लिए इसे सिर्फ एक बार की घटना ना बनाएं, बल्कि इसकी आदत डाल लें। हर रात सोने जाने से पहले दिन की घटनाओं को याद करें। अगर कोई भी घटना या पल आपको अच्छा न लगे तो उसे अपने मस्तिष्क में बदलकर उस रूप में देखें जिससे आपको वह अच्छा लगने लगे। अध्याय पाँच, धन का रहस्य, द सीक्रेट टू वेल्थ। मस्तिष्क जिस चीज की कल्पना कर सकता है उसे वह हासिल भी कर सकता है। अच्छी खबर यह है कि जिस पल आप फैसला करते हैं कि आपका ज्ञान आपके बचपन के झूठी धारणाओं से ज्यादा महत्वपूर्ण है, उसी पल आप समृद्धि में अपना गियर बदल लेंगे। सफलता बाहर से नहीं, भीतर से आती है। Ralph Waldo Emerson. The secret book में लेखिका ने धन के रहस्य के बारे में बताया है। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा कि आकर्षण के सिद्धांत का उपयोग आप धन के लिए किस प्रकार कर सकते हैं। रहस्य के ज्ञान और आकर्षण के नियम को जीवन के हर क्षेत्र में लागू किया जा सकता है। यह प्रक्रिया हर उस चीज पर लागू की जा सकती है जिसे आप पाना चाहते हैं और उसमें धन भी शामिल है। अपनी कल्पना का उपयोग करने से मदद मिलती है। यह कल्पना करें कि आपके पास वह सारा पैसा है जो आप चाहते हैं। दौलतमंद होने का खेल खेलने से आप पैसों के बारे में बेहतर महसूस करेंगे। जब आप इसके बारे में बेहतर महसूस करेंगे तो आपके जीवन में ज्यादा पैसा प्रवाहित होगा। पैसे को आकर्षित करने के लिए आपको दौलत पर ध्यान केंद्रित करना होगा। जब आप पैसे की कमी पर ध्यान केंद्रित करते हैं तो आपके जीवन में ज्यादा पैसा आना असंभव हो जाता है। अगर आप अपना ध्यान कम पैसों पर केंद्रित करेंगे तो सृष्टि हमेशा आपके लिए ऐसी परिस्थितियां बनाती रहेगी जिसमें आपके पास पैसे की कमी हो। धन को अपने जीवन में आकर्षित करने के लिए आपको धन की प्रचुरता पर ध्यान केंद्रित करना होगा। वह सभी काम करने की कल्पना करें जो आप करना चाहते हैं और महसूस करें कि यह कितना अद्भुत है। सैकड़ों लोगों ने द सीक्रेट टीम को बताया है कि इस प्रक्रिया का इस्तेमाल करके उन्होंने धन की बहुत सारी रकम हासिल की है। दोस्तों, आप पैसे के बारे में क्या सोचते हैं कि पैसा सब बुराइयों का जड़ है या अमीर लोग बहुत बुरे होते हैं? अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आप ब्रह्मांड को गलत सिग्नल देते हैं। ब्रह्मांड आपकी हर बात सुनता है। जब आप पैसे को बुरा बनाते हैं तो ब्रह्मांड इसे नोट करता है। फिर वह बुरी चीज को आपकी तरफ क्यों भेजेगा? क्योंकि वह तो आपकी रक्षा करता है। इसलिए अपनी सोच बदलिए। आदमी बुरा हो सकता है लेकिन पैसा बुरा नहीं होता। इसके बाद यह सोचिए कि अगर आपके पास बहुत ज्यादा पैसा होगा तो आप बहुत ज्यादा गरीब लोगों की सेवा कर सकोगे। गरीब बच्चों के लिए स्कूल खोल सकते हो या आप गरीब लोगों के लिए हॉस्पिटल बनवा सकते हो। तो इस तरह से आप पैसे को पॉजिटिव चीजों से जोड़िए, तभी ब्रह्मांड आपकी तरफ पैसा भेजेगा। प्रचुरता को आकर्षित करें। यह इरादा बना लें कि आप अपनी पसंद की हर चीज की तरफ देखकर यह कहेंगे, मैं इसका खर्च उठा सकता हूँ। इस तरह आप अपनी सोच को बदल लेंगे और पैसे के बारे में बेहतर महसूस करेंगे। अगर आज के समय में आपके पास पर्याप्त पैसे नहीं हैं तो ऐसा आपके विचारों के कारण है। आपके विचार धन को आपके पास आने से रोक रहे हैं। हर नकारात्मक विचार और भावना अच्छी चीजों को आपके पास आने से रोकती है और उसमें पैसा भी शामिल है। आपको एक अच्छा जीवन जीने के लिए जितना भी धन चाहिए वह सब सृष्टि में इसी समय मौजूद है, लेकिन आप अपने विचारों से उस धन को अपने पास आने से रोक रहे हैं। आपको धन के अभाव के विचार सोचने की बजाय धन की प्रचुरता के विचार सोचने होंगे और अपना सारा ध्यान प्रचुरता पर केंद्रित करना होगा। अपने विचारों के तराजू के दौलत वाले पलड़े को भारी रखें। पैसे की जरूरत एक बहुत शक्तिशाली भावना है, इसलिए अगर आप हर समय पैसे की जरूरत को महसूस करते हैं तो आकर्षण के नियम के अनुसार पैसे की जरूरत को अपनी ओर हमेशा ही आकर्षित करते रहेंगे। आप जिंदगी में जो भी चीज चाहते हैं उसे पाने का सबसे आसान तरीका है इसी समय खुश होना और खुशी महसूस करना। मन चाहे पैसे या मनचाही चीज को जिंदगी में लाने का यह सबसे तेज तरीका है। अपने जीवन में धन को आकर्षित करने के लिए खुशी और आनंद की भावनाओं को महसूस करें। ऐसा करने से आप उन सभी चीजों को अपने जीवन में आकर्षित करेंगे जो आपको खुशी और आनंद देती है। आकर्षण का नियम आपकी अंदरूनी विचारों और भावनाओं को हमेशा साकार करता है। अगर आपने अभी तक अपने मन में यह विचार रखा है कि पैसा सिर्फ नौकरी या वेतन के रूप में आपके पास आ सकता है तो उसे फौरन त्याग दें, क्योंकि अगर आप ऐसा सोचेंगे तो आपके पास धन के प्रवाह के दूसरे रास्ते नहीं खुलेंगे। कुछ लोग कर्ज के बोझ तले दबे रहते हैं और कर्ज से छुटकारा पाना चाहते हैं। वह हमेशा यह महसूस करते हैं कि वह इस कर्ज से मुक्त होना चाहते हैं, लेकिन मुक्त होने की बजाय वह और कर्ज लेते रहते हैं। उनके साथ ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वह हमेशा कर्ज के बारे में सोचते रहते हैं। उनका ध्यान प्रचुरता और समृद्धि की बजाय कर्ज पर केंद्रित होता है। ऐसे लोगों को मैं बताना चाहूंगा कि उन्होंने अपना ध्यान कर्ज की बजाय प्रचुरता पर केंद्रित करना होगा। उन्हें कर्ज की चिंता छोड़कर इसी समय खुशी महसूस करनी होगी। जब आप अपना ध्यान प्रचुरता पर केंद्रित करेंगे और हर समय खुशी महसूस करेंगे तो सृष्टि आपके लिए कर्ज मुक्ति और प्रचुरता के सारे रास्ते खोल देगी। दोस्तों, अब आप जब भी किसी दौलतमंद व्यक्ति को देखेंगे तो यह जान जाएंगे कि उसके विचार धन के अभाव पर नहीं बल्कि प्रचुरता पर केंद्रित है, जिसकी वजह से वह अपने जीवन में धन के प्रवाह को लगातार आकर्षित कर रहा है। अब आपको भी ठीक ऐसा ही करना है। पैसा पाने के लिए धन का दान करें। अपने जीवन में ज्यादा पैसा लाने के लिए पैसा दान करें। जब आप पैसे के साथ उदार होते हैं और दूसरों को दान देते हैं तो आप अच्छा महसूस करते हैं। तब ब्रह्मांड को यह संकेत भेजते हैं, मेरे पास बहुत पैसा है। दान देने और त्याग करने में बड़ा फर्क होता है। दान सुखद भावनाओं से भरे दिल से दिया जाता है और त्याग एक कमी का संकेत है। दान पर्याप्त से ज्यादा का संकेत भेजता है। दान से अच्छा महसूस होता है और त्याग से अच्छा महसूस नहीं होता। त्याग अंततः द्वेष की ओर ले जाएगा। दोस्तों, धन का दान करना अपने जीवन में धन को लाने के लिए सबसे शक्तिशाली तकनीक है, क्योंकि ऐसा करते हुए आप यह महसूस करते हैं कि आपके पास पर्याप्त से ज्यादा धन है। इसमें कोई शक नहीं है कि दुनिया के सबसे दौलतमंद लोग सबसे बड़े दानवीर होते हैं। माइक्रोसॉफ्ट के बिल गेट्स और फेसबुक के मार्क जकरबर्ग हर साल करोड़ों डॉलर चैरिटी में देते हैं और आकर्षण के नियम से यह सृष्टि उन्हें कई गुना दौलत और दे देती है। अगर इस समय आप यह सोच रहे हैं कि मेरे पास दान देने के लिए पर्याप्त पैसे नहीं हैं, तो आपके विचार अभी भी धन की कमी पर केंद्रित है। दान देने का मतलब है अपना ध्यान पर्याप्त से ज्यादा होने पर केंद्रित करना, और जब आप ऐसा करते हैं तो आकर्षण के नियम के अनुसार यह सृष्टि आपको धन और प्रचुरता प्रदान करती है। आप ऐसा सोचें कि आप साम्राज्य का वारिस हैं। समृद्धि आपका जन्मसिद्ध अधिकार है। बाहरी चीजों से खुशी नहीं मिलती, खुशी तो आंतरिक चीजों से मिलती है।
दोस्तों, वीडियो को लंबा नहीं रखते हैं।
इसलिए फर्स्ट पार्ट को यहीं पर समाप्त करते हैं। सेकेंड पार्ट देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को विजिट करें।
तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको the secret book summary पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही लाइफ चेंजिंग बुक समरीज और नॉलेज से भरे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल बुक्स प्ले को सब्सक्राइब करें। मैं बहुत जल्द आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आऊँगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।